मुस्कार दोस्तों स्वागत आपका क्रेजी किप्टो मिन्टू में BNB पर कुछ इंपक्ट आएगा क्या क्या क्योंकि CZ Binance के साथ जो चल रहा है क्या BNB पर कुछ फर्क पड़ेगा चलिए उसके बारे में पताते हैं उनको लें तो पहले लेता है एक गुंड़नीऊ जो उनको लिका रहे तो देके अभी जो वहूस सारी प्रॉल्ण प्रॉल्म फी लेकान अभी भाइबिब भी चल रा था की एक बीच fell पर यह अविलिवल हो गया है एक बार कंफर्म कीजिए तो बिल्कुल बाइविट जो है आपका गूगल प्ले स्टोर पर अविलिवल यानि के आप उसको दुवारा से डाउनलोड करके और अपना अकाउंट कर सकते हैं अब आपका देखिए कूपन एक तरह से सेफ हो गया इं प्ले स्टोर पर नहीं अविलिवल है तो जैसे ही आता है उसको भी आपको अप्डेट दिया जाएगा फिलाल देखिए अभी आप बाइब बिट ने भाई एफाई को साथ रेजिट्रेशन किया है नहीं किया है इसका तो नहीं पता क्योंग अभी तह कैसा कोई अप्डेट है नहीं और जैसे कुछ हैसका अप्डेट होता है कि आपको डाटा सेरिंग की कोई बात आएगी या जो भी जिस तरीके से होगा जितना भी डाटा निकल के आएगा वो आपको सेर किया जाएगा लेकिन फिलाल यह है कि यहां ठीक है आप अपना कर सकते हो डाउनलोड और उ यहां पर आपको आप वह वाली टेंचने सारी खतम कर देना चाहिए कि हमने तो किसी इंट्रनेशनल एक्षेंज को यूच किया है हमें टैक्स नहीं दे लियुम्हारे तो बात निकाल दीचे कि किसी की तरह का इससे कोई इंपक्ट आना है एक तो वह करंट में CEO है नहीं दूसरा पहले था यानि कि भूत पूर्व हो चुपा है अभी तो CEO दूसरा है तो भाई देखिए अब जो आदमी सीधा पद पर रहता है तब इंपक्ट जादा आता है फिलाल आप यह कहो भाई आप आप तो अजियो हो रही है तो ब्कृत ऑफिस्ट के आपका पयायो प्रेंई धाली प्राइजे हो रही है क्यों बाइनिस पर और ज्यादा स्टेक होगा तो यहां पर मैंन बाता आती है इस टेकिंगी तो अब फिलाल सीजर बाइनिस के साथ क्या चलता है उसको साइड कर दीजिए क्योंकि उससे बहुत ज्यादा फर्क बूजिया नहीं लगता है कि पढ़ने वाला है मार्केट में देखिए बेटेसी फिलाल आपका वही आपको जूला जूला रहा है च्यासट हज़ा रहा है आज थोड़ा सा आपके देखिए पैसट हज़ार नोसो और पैसट हज़ार साड़े आठ सो तक भी आपको दिखाए दिया लेकिन बहुत ज़्यादा कोई यह कोगे न इस पर भी कही नजर आ सकता है लेकिन इसके नीचे कोई केंडल और रेड क्लोज होनी चाहिए अभी तो यही केंडल क्लोज नहीं हुई है तो भाई अभी यह कैमा मुस्किल है कि हाँ क्या यह 64000 जाएगा या नहीं जाएगा फिलाल तो आपके देखिए 66000 के ऊपर ही थोड तो फिर लिक्वडेशन आपका इसो आपको यह 8 billion के आसपास लिक्वडेशन बनता है 8 billion से ज्यादा का ही liquidation है याली कि मार्ली यह नीचे जाकर market को करना क्या है क्योंकि एक्सेंजियों को नीचे जाकर पैसा मिलना नहीं है क्योंकि जो short position थी उनको liquidate तो करना ही करना है मार्केट को चाहिए वो एक वार फिर थोड़ा सा नीचे डाउन मार को फिर अब प्रेंड में लेकिया है क्योंकि उपर आठ बिलियन माल रखा हुआ है और नीचे केवल ओई आपका 28-30 के मार्केट फिलाल दो नहीं लगता है जितना ऊपर माल रखा हुआ तो एकसे हिंगहों को फिलाच जैदा माल तो वह ऊपर की साग है तो इसलिए यह थोड़ा सा यह आपको देखिए एक जूला जूलाये जा सकता है यह का हूंकर यहां से बहुत ज़्यादा नीचे जाने पा तो यह क्रिप्टो यहीं ऐसे काम हो सकते हैं बागी और कहीं नहीं तो आप यह समझे किया कुछ नहीं हो सकता है किजी भी टाइम हो सकता है तो फिलाम मार्केट आपका देखिए वही 66,000 के आसपास चलता है भाई कुछ लोग पूछ रहे हैं बोन के बारे कि बोन में सर्क क्या चलता है यह बोन तो और नीचे जा रहा है बिल्कुल साब बोन अभी चलता है लगबग 0.65 डॉलर के आसपास कितना और नीचे जा सकता है तो सब मेरे एसाब से अगर मार्केट नीचे जाता है थोड़ा बहुत बोके तक बेटीसी अगर हलका सा और डिम मारता है तो आप ही माली जो वही आपका 50-51 की सीरीज तक यहीं के डॉलर में आपका 0.5152 के आसपास तक भी जा सकता है अगर बेटीसी थोड़ा बहुत जो पीछे रेंज से बीटीसी की उसके अगर मैं कहूं तो क्या बाइंग बनती है तो मेरे बहुत देखिए बोल में अल्लेडी मेरी बाइंग सभी से हैं तो मैं आपको बहुत इसक्ष्ट बोलू हां सोट टर्म के लिए मैं बनाता रहता हूं फिलाल इसमें ऐसा कुछ मेरा सीन की नहीं है मैं अगर यह थोड़ा सा और अभी जैसे 65 के आसपास चलना है तो मैं 0.60 या 0.58 के आसपास अगर आता है तो एक छोटी बाइंग बनाऊंगा वह भी सोट टर्म के लिए यानि कि मुझे वह लॉंग टर्म में नहीं रखनी है उसको जो है थोड़ा सा प्राइज और उसको निकाल के ख़तम करें तो अभी फिलाल में इसमें कोई नहीं बना रहा है और आप अपने अपने साइपी करना चाहां तो कर सकते हो क्यों को प्राइज ठीक है यह यह को प्राइज बहुत ज्यादा कोई लीचे जाने के चंस्ट ज्यादा ना जा रहे है तो वह अक लगबग लगबग आपका यह दस डॉलर के ऊपर भी जा चुका है वहां से फिर इसमें डाउनफाल चली रहा है उसके बाद यह कहो कि इसमें द्वारा से रेटन किया है ऐसा नहीं किया है फिलाल अगर इसमें आपको बाइंग बनाने तो मैं देखिए अभी जैसे करेंट म कि मोड़ी आपको इस्टार्टिंग में बनाने तो यहां पर आपको 6.2 6.4 के आसपास अगर कहीं पोल्का डॉट मिलता है तो आप एक बाइंग यहनि का आप पूरा एक लंसम अमाउंट है एक छोटा माउंट आप यहां डाल सकते हैं इसके बाद भी अगर नीचे जाता वहां पर एवरेज करने का तो फिलाल जो सीन है उसके एसाफ से देखिए जो मैंने आपको पहली वाली रेंज पताई है उस पर में भी आपको एक खेरा मिल सकता है यहां से उसको और ज्यादा नीचे नहीं जाना जाए कि यहां पर एक एक साइड़ बार में चलता है और झाल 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 झाल